हाय गाइस, स्वागत करता हूँ आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। दोस्तों, इस तरीके का जो हमारा DTH power supply का सर्किट होता है, ये पावर सप्लाई का बोर्ड होता है, इसमें अगर हमारा आईसी फट जाता है या यहाँ पे हमारा सेम आईसी नहीं मिलता है तो हम लोग कन्फ्यूजन में पड़ जाते हैं कि हमारा यहाँ पे कौन सा आईसी लगाना चाहिए, कौन सा आईसी इसमें लगेगा। तो आज की इस वीडियो में यही कन्फ्यूजन मैं आपको दूर करने वाला हूँ कि कोई सा भी आपका इस तरीके का DTH power supply का बोर्ड है, उसमें आप कौन सा आईसी लगा सकते हैं और वो आपका जो है नंबर का नहीं मिले तो उसका जो है सेम नंबर का कौन सा आईसी लगेगा। तो आज के इस वीडियो में यही चीज़ आपको बताऊंगा, काफ़ी वीडियो इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलिए बिना देर को वीडियो को शुरू करते हैं। ये जो दोनों सर्किट आप देख सकते हैं, ये दोनों सर्किट हमारा डीटीएच का पावर सप्लाई का है, ठीक है। और यहाँ पर हम अगर आईसी की बात करूँ तो पिन डिटेल से अगर देखें तो यहाँ पे दो ही तरह का आईसी लगता है, ठीक है। एक में जो होता है, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे दो पिन को शॉर्ट किया गया होता है। यहाँ पे हमारा पाँच छः सात आठ नंबर ये पिन है, तो यहाँ पर इस पिन को शॉर्ट किया गया है। ये कितना नंबर पिन है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नंबर पिन है। ये जो है सात और आठ नंबर पिन को आपस में शॉर्ट किया गया है और ये जो है आपका ट्रांसफार्मर के एक लेग से जुड़ा हुआ है, एसएम ट्रांसफार्मर के, ठीक है। जबकि इसमें देखेंगे तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर पाँच छः सात आठ, इसमें ये चारों लेग को आपस में शॉर्ट किया गया है। तो आपका जो है अगर पिन डिटेल से देखते हैं तो यहाँ पर आपको देखना है जिसमें आपको ये जो है आपस में शॉर्ट मिले तो यहाँ पर आपका अलग नंबर का आईसी लगेगा, और जिसमें आपका यहाँ पर दो पिन ही शॉर्ट किया गया है और यहाँ पे ये दोनों पिन अलग अलग है तो इसमें जो है आईसी अलग अलग लगेगा। मतलब इसमें जो है अलग नंबर का आईसी लगेगा और इसमें जो है अलग नंबर का आईसी लगेगा, ठीक है। अब चलिए इसके थोड़ा पिन के बारे में हम बात कर लेते हैं कि कौन सा पिन हमारा किसके लिए यूज किया गया है और जो है इसमें हम कौन कौन सा नंबर का आईसी लगा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर अगर हम ऐसे पकड़ते हैं, देखिए यहाँ पे अगर हम ऐसे पकड़ते हैं तो अगर हम पिन काउंट करने की बात करूँ तो हमारा पिन जो काउंट होगा यहाँ से पिन काउंट होगा, क्योंकि यहाँ पे कट मार्क बना गया है। यहाँ पर देख सकते हैं कट मार्क यहाँ पे बनाया गया है और जो हमारा कट मार्क होता है उसके नीचे से पिन काउंट होता है। ऐसे अगर आईसी में भी देखें तो देखिए यहाँ पर जो है एक आपको डॉट मिलेगा, तो ये डॉट इसीलिए दिया जाता है कि हमारा जो पिन है यहाँ से काउंटिंग होगा। तो यहाँ से एक दो तीन चार और इधर पाँच छः सात आठ ऐसे काउंट होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक दो तीन चार, इधर का चार, तो यहाँ से हम गिनेंगे, ये जो हमारा हो गया एक नंबर पिन एक दो तीन चार और ये हो गया पाँच छः सात आठ। तो ये हमारा सात आठ क्या है, ट्रांसफार्मर के एक लेग से जुड़ा हुआ है, जो मेरा ड्रेन का पिन है ये वाला। और यहाँ पर ये जो देखें सात आठ और ये छः नंबर का पिन क्या क्या है, तो ये छः नंबर पिन यहाँ से जुड़ा हुआ है। और जो है ये ट्रांसफार्मर सॉरी यहाँ पे ये जो कैपेसिटर है, कैपेसिटर के माइनस पॉइंट से है। तो देखिए यहाँ पर और यहाँ से एक रजिस्टर लगाया गया है ये वाला, ठीक है। तो ये वाला यहाँ से आया है जो इस पिन से जुड़ा गया है। और ये वाला हमारा जो पिन है ये हमारा शायद ये फीडबैक है, हमारा ऑप्टो कपलर पे गया होता है। देखिए ये जो है ऑप्टो कपलर है, तो ऑप्टो कपलर के एक पिन से यहाँ से आया है। यहाँ पर एक जो है सिरामिक कैपेसिटर है और यहाँ पे ये सीधे आ रहा है इस पिन पे, ठीक है। तो ये हमारा हो गया पाँच नंबर पिन। और ये जो है चार नंबर पिन, तो चार नंबर पिन देख सकते हैं यहाँ पे कुछ भी कंपोनेंट्स नहीं है। तो ये जो मेरा है शायद एनसी है, ये पाँच नंबर पिन जो हमारा, सॉरी यहाँ पे चार नंबर पिन जो है एनसी है, नॉट कनेक्टेड. और ये तीन नंबर पिन, ये जो तीन नंबर पिन देख सकते हैं ये जो है ग्राउंड है। देखिए ये तीन नंबर पिन हमारा ग्राउंड है। और ये दो नंबर पिन यहाँ से आया है और यहाँ पर एक कैपेसिटर लगा हुआ है इसको फिल्टर करने के लिए। और ये जो है यहाँ पर एक डायोड लगाया गया है, देखिए ये जो है डायोड है और ये आ रहा है इसके एक वाला पिन पे, ये एसएम ट्रांसफार्मर के एक पिन पे आ रहा है। यहाँ पे एक कॉयल होता है, तो ये जो ग्राउंड से जुड़ा हुआ होता है और यहाँ से जो है वीसीसी इसको मिल रहा है इस आईसी को चलाने के लिए। तो यहाँ पर आ रहा है, यहाँ से डायोड लगा के यहाँ पर ये जो है इसका ये वाला पिन शायद ये वीसीसी है। और ये जो है तो ये किसके लिए है, यहाँ से एक रजिस्टर यहाँ पे लगाया गया है, यहाँ से एक यहाँ पे रजिस्टर है और यहाँ पर ये जो है प्लस पॉइंट है। तो यहाँ से एक रजिस्टर लगा के इसको शायद इस आईसी को ऑन करने के लिए यहाँ पे सप्लाई दिया जा रहा है। जैसे हम देखते हैं कि स्टार्टिंग वोल्टेज दिया जाता है, जैसे आपको टीवी के पावर सप्लाई बोर्ड में आप देखे होंगे तो वहाँ पे आपको स्टार्टिंग वोल्टेज दिया जाता है 220 किलो ओम का रजिस्टर लगा के, ठीक है। तो यहाँ पर भी शायद वही हो रहा है, यहाँ से जो है स्टार्टिंग वोल्टेज यहाँ पे इस पिन को दिया जा रहा है और उसके बाद में जो है रेगुलर इससे कर लिया जा रहा है। जो मेरा यहाँ पे कॉयल है तो कॉयल के एक पिन से यहाँ से यहाँ पे जो है सॉरी यहाँ पे यहाँ पे इस वाला पिन से यहाँ पर जो है यहाँ पे एक डायोड लगा के और यहाँ से जो है कंटिन्यू कर लिया जा रहा है। तो हमारा जो है ये आईसी वर्किंग कंडीशन में आ जाता है और उस पर उसके बाद जो है ये अपना काम करने लगता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो है ये पिन आपको समझ में आ गया होगा।
जबकि यहाँ पर देखिए तो इसका जो है बिल्कुल उल्टा सुल्टा होगा। जो मैंने पिन डिटेल वहाँ पे दिया था वो पिन डिटेल यहाँ पे नहीं होगा, इसका जो है अलग अलग पिन होगा। तो जैसे यहाँ पर देखिए तो ये वाला हमारा पाँच छः सात आठ, ये चार पिन है जो हमारा यहाँ पे ट्रांसफार्मर के एक लेग से जुड़ा हुआ है, जो मेरा ड्रेन का है, जो स्विचिंग करेगा, ठीक है। और यहाँ पर ये चार पिन है तो ये हमारा हो जाएगा एक दो तीन चार। यहाँ पर हम देख लेते हैं, सॉरी इधर से काउंट होगा एक दो तीन चार, इधर से काउंट होगा तो हमारा ये होगा एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। देखिए यहाँ पर जो है एक दो तीन चार, यहाँ पे पाँच छः सात आठ, तो यहाँ पर हो गया हमारा एक और दो। तो ये एक दो हमारा क्या है, एक दो हमारा इक्कीस से जुड़ा हुआ है, यहाँ पर देखिए माइनस पॉइंट से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर हमारा कैपेसिटर है तो यहाँ पे माइनस पॉइंट है, तो यहाँ पर है एक और दो, ये जो है एक दो ग्राउंड है। और यहाँ पे हमारा तीन नंबर पिन जो है, तीन नंबर यहाँ ऑप्टोकपलर पे आ रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो तीन नंबर हमारा ये फीडबैक पिन हो गया, जो आईसी को फीडबैक मिलेगा कि हमारा किस तरीक़ा से काम करना है। और ये जो है हमारा चार नंबर पिन, तो चार नंबर पिन यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं, देखिए चार नंबर पिन ये जो है यहाँ से जोड़ा गया है इस वाला ट्रांसफार्मर के एक लेग से, यहाँ पे जो है कॉयल होता है और यहाँ से इसको जो है चलाया जा रहा है, ठीक है। तो इसका जो मैंने एक आपको रजिस्टर दिखाया था, ये वाला रजिस्टर, यहाँ पर ये वाला रजिस्टर ये स्टार्टिंग वोल्ट यहाँ पे दिया जा रहा था। तो यहाँ पे स्टार्टिंग वोल्ट के लिए यहाँ पर जो है रजिस्टर को यूज नहीं किया गया है, क्योंकि इसके इंटरनली में ही हो सकता है स्टार्टअप कर रहा होगा, उसके जो बाद है ये जो है ट्रांसफार्मर के इस वाला पिन से इसको जो है कंटिन्यू कर ले रहा है। तो यहाँ पर वो वाला रजिस्टर नहीं है, तो यहाँ पे सिंपल है, उससे जो है यहाँ पे सिंपल दिया गया है, इससे जो है ये पूरा ड्रेन हो गया जो मेरा आउटपुट में स्विचिंग कराएगा। और ये जो हमारा ग्राउंड हो गया, ये जो है गया फीडबैक पिन हो गया, और ये जो मेरा वीसीसी हो गया, जो इस ट्रांसफार्मर के लेग से, मतलब इस वाला कॉइल से यहाँ पे देख सकते हैं, इस कॉइल से लेग से यहाँ से जुड़ के और इसको जो है कंटिन्यू कर रहा है, तो हमारा जो है आईसी वर्किंग कंडीशन में आ जाएगा। तो इतना चीज़ आपको समझ में आ गया होगा जो भी मैं आपको डिटेल में बताने की कोशिश किया है। अब चलिए यहाँ पे मैं आपको अब आईसी के बारे में बता देता हूँ कौन कौन सा आईसी यहाँ पे डाल सकते हैं। मैं आपका इसका पिन डिटेल भी लास्ट में लगा दूंगा, देख लीजिएगा, ठीक है। तो उसका स्क्रीनशॉट आपको लगा दूंगा बाद में वीडियो के लास्ट में। तो यहाँ पर आपको आईसी मिलता है, एक्चुअली में देखें तो मतलब दो ही आईसी होता है, बट अगर नंबर से देखें तो बहुत सारा नंबर इसमें देखा जाता है। जैसे यहाँ पे कुछ नंबर मैं लिख रहा हूँ, जितना अभी तक मुझे नंबर मिला है उतना नंबर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, देखिएगा। एक होता है A P अस्सी बाईस, ठीक है। एक जो होता है ए पी अस्सी बाईस एच, एक जो होता है ए पी अस्सी तेईस, एक जो होता है ए पी अस्सी बारह, एक जो होता है वाइपर अस्सी सॉरी viper बाईस ए, ठीक है। और एक जो होता है viper 22 ए, और इसके नंबर नीचे देखें तो यहाँ पे एक नंबर होता है तेरह अस्सी बाईस। तो इतना जो है नंबर अभी तक मुझे देखने को मिला है इस DTH power supply board में। ये वाला जो नंबर है यहाँ पर, ये वाला जो नंबर देख सकते हैं, ये वाला नंबर हमें इसमें नहीं मिला है, बट इस वाला जो आईसी है इसको भी हम लोग यूज करते हैं तो हमारा जो है पावर सप्लाई ये ऑन हो जाता है। यहाँ पे मैं आपको यूज भी करके दिखाऊंगा। ये जो आईसी है आपका ज़्यादातर इंडक्शन में देखने को मिलता है, तो इंडक्शन में इसको यूज किया जाता है, बट ये आईसी इसमें भी वर्क कर जाता है। तो शायद इसका जो है पिन डिटेल सेम होगा, इसलिए जो है ये काम कर जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जितना भी नंबर देख रहे हैं, देखिए यहाँ पे ये चार आईसी का ये जो नंबर देख रहे हैं, ए पी अस्सी बाईस, ए पी अस्सी बाईस एच, ए पी अस्सी तेईस, ए पी अस्सी बारह, ठीक है। तो ये जो भी हमारा पिन है इसका ये वाला आईसी का पिन है, देखिएगा यहाँ पे ये वाला आईसी में ऐसे, और यहाँ पर ये मेरा चार लेग हो गया, यहाँ पर ये चार लेग हो गया। तो ये जो पिन शॉर्ट था यहाँ पे, जैसे यहाँ पे पाँच छः सात आठ, यहाँ पर ये पिन शॉर्ट था, तो ये जो हमारा आईसी है ये वाला आईसी है, ये जितना भी आईसी है इसमें हम लगा सकते हैं, ठीक है। और इसी में ये भी आईसी लग जाता है, जो हमारा viper 22 ए होता है, तो इसी में ये भी आईसी यहाँ पे लग जाता है, ठीक है। ये वाला आईसी इसमें लगा सकते हैं, इसका जो है पिन सेम मिल जाता है। और ये एक जो हमारा आईसी होता है ये वाला viper 22 ए लिखा होता है, और उसके नीचे देखें तो तेरह अस्सी बाईस लिखा होता है, ठीक है। तो ये जो हमारा होता है जो इस वाला आईसी में लगता है, यहाँ पर इस तरीक़ा से हो गया, ठीक है। यहाँ पर एक नंबर पिन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो इसका कौन सा नंबर का पिन था, यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो हमारा सात आठ जो है ये वाला पिन है।
ये वाला, ठीक है। तो ये सात आठ जो है ये यूज हो रहा है ड्रेन के लिए। सॉरी, यहाँ पर जो है कलम मेरा फेल हो रहा है, आपको दिखाई दे रहा होगा। चलिए, ये जो है ये ड्रेन के लिए यूज हो रहा है सात आठ नंबर पिन, जबकि यहाँ पर जो है पूरा यहाँ पे ड्रेन में यूज किया जा रहा है। अब यहाँ पे जो हमारा ये वाला आईसी देख सकते हैं, तो इस आईसी में क्या होता है, ये जो नंबर अलग-अलग होता है, इसका ये जो चारों पिन है, ये चारों पिन इसका जो है सेम होता है। बट यहाँ पर ये वाला जब देखेंगे तो कोई कोई में क्या होता है, ये एनसी हो जाता है, मतलब नॉट कनेक्टेड हो जाता है। कोई कोई में देखें तो ये वाला एनसी हो जाता है, कोई कोई में देखें तो ये वाला तो नहीं होता है। इसी में जो है किसी में एनसी हो जाता है, किसी में ये दोनों पिन ही एनसी हो जाता है, किसी में ये वाला एनसी हो जाता है, किसी में ये वाला हो जाता है। तो इसी तरीक़ा से ये जो आईसी है इसमें देखा जाता है। तो इसलिए जो है ये काम कर जाता है, क्योंकि यहाँ पे सभी जो पिन है शॉर्ट है। अगर यहाँ पे मान लीजिए ये दो पिन को हम काट भी देते हैं तो हमारा इस दो पिन से काम हो जाएगा, और मान लीजिए ये वाला पिन काट देते हैं तो एक पिन से यहाँ पे ये जो है काम हो जाएगा। तो इसलिए जो है ये काम कर जाता है। जबकि यहाँ पर देखें तो यहाँ पर ये दोनों तो ड्रेन में है ही है, और ये जो है फीडबैक है। देखिए, देख सकते हैं ऑप्टो कपलर पे जा रहा है तो यहाँ पे ये वाला फीडबैक हो जा रहा है, जबकि यहाँ पर ये वाला फीडबैक नहीं है, देख सकते हैं। तो इसीलिए जो है पिन अलग-अलग हो जा रहा है। तो अगर हम ये वाला आईसी इसमें यूज करना चाहें तो नहीं होगा, और इसका जितना भी ये वाला आईसी है यहाँ पर यूज करेंगे तो नहीं होगा, और इसका जो ये आईसी है फिर बदल करके इसका जो है यूज कर सकते हैं। चलिए अब इसको हम जो है प्रैक्टिकल करके आपको दिखाता हूँ, ठीक है। चलिए, वीडियो तो काफ़ी लंबा हो गया, लेकिन समझाने के लिए इतना ज़्यादा आपको दिखाना पड़ा। ये वीडियो देखने के बाद आपको अब मुझे नहीं लगता है कि कोई आपको ऐसा कंफ्यूजन होगा। चलिए, यहाँ पर छः किस्म का आईसी मैंने लिया है। ये जितना भी मैंने नंबर इसमें लिखा हुआ है सभी नंबर मैंने लिया है यहाँ पे। देखिए, सबसे पहले मैं आपको नंबर दिखाता चलूँगा और जो है वहाँ पे डाल के दिखाता चलूँगा। चलिए, यहाँ पर जो ये सर्किट आप देख सकते हैं, ये जो मेरा पावर सप्लाई ये जो बोर्ड है जिसका चारों पिन आपस में शॉर्ट है। यहाँ पर ये वाला जो बोले थे आपको, ये ड्रेन से शॉर्ट है, मतलब इस ट्रांसफार्मर के एक जो पिन से है ये चारों पिन शॉर्ट है, पाँच छः सात आठ, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, देखिए यहाँ पर जो आईसी यूज होगा, यहाँ पर ये चार पाँच आईसी यूज होगा, पाँच आईसी यूज होगा, और यही वाला ये वाला सर्किट है। यहाँ पर इन सभी आईसी को टेस्ट कर पाएंगे, और ये वाला जो आईसी है इसको हम लगाएंगे तो यहाँ पर जो है हमारा सीरीज लैम्प ग्लो कर जाएगा, क्योंकि यहाँ पे शॉर्टिंग बना लेगा। यहाँ पर जो है चारों पिन शॉर्ट है और यहाँ पर जो है अलग अलग है, ये दोनों अलग का है और ये जो है हमारा ड्रेन का है। तो अगर ये आपस में मिलेगा तो यहाँ पे शॉर्टिंग बना लेगा। तो अगर हम इस आईसी को डालेंगे तो हमारा बल्ब जो है ग्लो करेगा, और यहाँ पे कोई भी आईसी हम इसमें लगाएंगे तो हमारा जो है सप्लाई बनेगा। तो यहाँ पर मैंने आईसी लगाया है जिसका नंबर है Ap8023। मैं यहाँ पे आपको दिखाने की कोशिश करूँ, तो शायद दिख रहा होगा, देखिए ए पी अस्सी तेईस दिख रहा है। चलिए यहाँ पर मैं आपको वोल्टेज टेस्ट कराऊंगा। सबसे पहले इसको हम यहाँ पे डिस्चार्ज कर ले रहे हैं। देखिए यहाँ पे मान लीजिए कैपेसिटर हमारा चार्ज होगा तो अभी यहाँ से डिस्चार्ज हो गया। अभी यहाँ पे कोई भी वोल्टेज यहाँ पे नहीं दिखाएगा। देखिए देखिए कोई भी वोल्टेज अभी नहीं है। चलिए अब जो है इसको हम पावर देते हैं। तो ये मेरा पावर केबल हो गया, सीरीज लाइन में मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ। चलिए अगर मान लीजिए इधर हमारा कोई फॉल्ट होगा तो हमारा जो है बल्ब ग्लो करेगा। अब यहाँ पे मैं आपको वोल्टेज टेस्ट करके दिखा दूँ। देखिएगा मल्टीमीटर में जो है कितना वोल्ट दिखा रहा है। देखिए दस वोल्ट यहाँ पे दिखा रहा है, बारह वोल्ट का है तो दस वोल्ट दिखा रहा है, ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए यहाँ पर जो है मैं आपको इसमें टेस्ट करा दूँ। इसको हम यहाँ पे ग्राउंड करते हैं और उसके बाद में यहाँ पे वोल्टेज टेस्ट करा दूँ। देखिए three point four volt, three point three volt का है। देखिए उसके बाद में ये वाला जो है बारह वोल्ट देख सकते हैं। उसके बाद में ये वाला हमारा ओवरलोड दिखा रहा है क्योंकि इसमें वोल्टेज थोड़ा ज़्यादा रहता है। यहाँ पे आपको बाईस तेईस वोल्ट के आसपास रहता है। देखिए इक्कीस वोल्ट है, साढ़े इक्कीस वोल्ट, ठीक है। चलिए बीस में सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद में ये जो है ग्राउंड है, ग्राउंड में कोई नहीं दिखाएगा वोल्टेज, यहाँ पर दिखाएगा पाँच वोल्ट, देखिए चार वोल्ट। जो भी हमारा वोल्टेज है प्रॉपर बन रहा है, ठीक है। तो इसके बाद से जो भी हम आईसी टेस्ट करेंगे, यहाँ पे मैं आपको बारह वोल्ट ही केवल टेस्ट कराऊंगा, क्योंकि अगर ये सही वोल्टेज हम टेस्ट करेंगे तो वीडियो थोड़ा काफ़ी लेंथी होगा। अभी ऐसे कुछ ज़्यादा ही लेंथी हो गया है वीडियो। चलिए यहाँ पर देख सकते हैं साढ़े दस वोल्ट हो गया है, दस वोल्ट, तो ये जो है बारह वोल्ट का सप्लाई है। चलिए यहाँ पर हम इसे निकाल देते हैं। निकालने के बाद इस वाला आईसी को यहाँ से हम निकालते हैं। इसको मैंने निकाल लिया, यहाँ साइड में करते हैं और यहाँ पर जो है हम शॉर्ट कर ले रहे हैं ताकि यहाँ पे कोई भी हमारा वोल्टेज जमा होगा कैपेसिटर पे तो हमारा जो है डिस्चार्ज हो जाएगा। यहाँ पर देखिए कोई भी अभी आपको वोल्टेज नहीं मिलेगा। देखिए अभी जो मैंने इसे डिस्चार्ज कर लिया है। चलिए यहाँ पे दूसरा आईसी मैं लगाता हूँ। यहाँ पे देखिए ये जो है viper 22A और नीचे आपको तेरह अस्सी बाईस लिखा हुआ नहीं मिलेगा। तो ये जो हमारा आईसी है ये ज़्यादातर आपको इंडक्शन में देखने को मिलता है। तो ये वाला आईसी यहाँ पर भी वर्क कर जाता है। मैं आपको लास्ट में इससे कुछ इम्पोर्टेंट जानकारी दूंगा, तो आपको वीडियो को एंड में मिलेगा, तो वीडियो को देखते रहिएगा। काफ़ी आपको चीज़ इसमें जो है आपको कंफर्म मैं आपको करने वाला हूँ। चलिए यहाँ पर हम इसे लगा लेते हैं।
इसका आपको डायरेक्शन को खास ध्यान देना है कि हमारा जो है उल्टा नहीं लगे, ठीक है। देखिए इसको जो है मैंने यहाँ पे लगा लिया है। अब चलिए इसे जो है हम लाइन देते हैं। यहाँ पे मैंने लाइन दिया, यहाँ पे मैं आपको वोल्टेज चेक कराऊँ, देखिए दस वोल्ट यहाँ पे आ रहा है, देख सकते हैं। तो ये भी हमारा आईसी वर्क कर रहा है यहाँ पे। चलिए इसे जो है हम यहाँ से लाइन कट कर देते हैं और यहाँ पर जो है मैं इसे डिस्चार्ज कर लेता हूँ। देखिए डिस्चार्ज करने पे यहाँ पे कोई भी वोल्टेज अभी नहीं है, देखिए कोई भी वोल्टेज नहीं है। चलिए यहाँ पर जो है हम इसे निकालते हैं, ये जो इसको साइड करते हैं। उसके बाद में ये वाला हमारा है, देखिए कौन सा आईसी है, ए पी अस्सी बारह। चलिए इसको जो हम लगाते हैं यहाँ पे ए पी अस्सी बारह, ये भी जो है मैंने लगा लिया है। चलिए इसे जो है हम लाइन देते हैं। यहाँ पे मैंने लाइन दिया, उसके बाद में यहाँ पे वोल्टेज चेक कराऊँ तो देखिए देखिए दस वोल्ट आ गया, देख सकते हैं परफेक्ट है। थोड़ा बहुत आपको आईसी चेंज करने पे थोड़ा बहुत आपको वोल्टेज डिक्रीज इंक्रीज आपको देखने को मिल रहा होगा। पहले दस वोल्ट था करेक्ट और यहाँ पे टेन पॉइंट थ्री है, तो आपको जो है आईसी फेरबदल करने से हल्का फुल्का आपको चेंजेस देखने को मिलता है, ठीक है। तो आपको आईसी चेंज करने पे आपको जो है वोल्टेज थोड़ा बहुत डिफरेंस मिल सकता है, बट काम करेगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर जो है इसे हम यहाँ से डिस्कनेक्ट करते हैं और उसके बाद में यहाँ पर हम इसे निकाल देते हैं। यहाँ पे हम साइड करते हैं और उसके बाद में ये तेरह अस्सी बाईस है, इसको हम बाद में लगाएंगे क्योंकि इससे जो है शॉर्टिंग होने वाला है। यहाँ पर हमारा है ए पी अस्सी बाईस एच, देखिए देखिए ए पी अस्सी बाईस एच, तो इसको हम यहाँ पे लगा लेते हैं। उसके पहले हम यहाँ पे शॉर्ट कर लेते हैं, यहाँ पे कोई वोल्टेज हो तो हमारा डिस्चार्ज हो जाए। चलिए उसके बाद में हम इसे लगा लेते हैं, हो गया। उसके बाद में मैंने लाइन दिया और लाइन देने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको मल्टीमीटर में दिखाई नहीं दे रहा होगा, थोड़ा इधर करते हैं। देखिए माइनस टेन पॉइंट सिक्स दिखा रहा है। यहाँ पे हम प्रॉब को चेंज करेंगे, माइनस हमारा हट जाएगा। देखिए ten point seven seven eight दिखा रहा है। चलिए तो यहाँ पर भी है जो हमारा वोल्टेज बन रहा है। चलिए इसे जो हम निकाल लेते हैं। निकालने के बाद यहाँ पर जो है इसको ऐसे शॉर्ट कर लेते हैं और यहाँ पर जो है इसे हम निकाल लेते हैं। ओके, उसके बाद में ये वाला जो हमारा आईसी है, A P अस्सी बाईस, ठीक है। इसे जब हम यहाँ पे लगाते हैं, ओके, यहाँ पर हम लाइन देते हैं, उसके बाद में यहाँ पे वोल्टेज टेस्ट कराओ, देखिए दस वोल्ट आ रहा है। प्रॉब को मैंने चेंज किया, देखिए दस वोल्ट परफेक्ट है। तो यहाँ पर भी जो है ये आईसी वर्क कर रहा है। अब यहाँ पे इसको हम निकाल लेते हैं और निकालने के बाद अब यहाँ पे हम डालते हैं तेरह अस्सी बाईस। देखिए अब यहाँ पे कुछ डाउट और क्लियर करूँगा, यहाँ पे मैं आपको दिखाऊँ, देखिए viper 22A और नीचे लिख रहा है तेरह अस्सी बाईस, देखिए जी एफ तेरह अस्सी बाईस। तो ये जो हमारा आईसी है ये वाला है, ये वाला आईसी है। तो इसका पिन जो है अलग है और इसका पिन जो है डाटा अलग है। तो अगर हम इस आईसी को यहाँ पे डालेंगे तो यहाँ पे ये क्या करेगा, शॉर्टिंग बनाएगा। और यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको और भी क्लियर करता चलूँ, यहाँ पर देखिएगा viper 22 इधर है, ये भी नहीं है। देखिए ये जो है viper 22A, देखिए यहाँ पर केवल आपको viper 22A ऊपर दिखेगा और नीचे आपको तेरह अस्सी बाईस नंबर नहीं मिलेगा। और यहाँ पर देखें तो यहाँ पर भी आपको viper 22A लिखा हुआ है और यहाँ पर भी देखिए viper 22A लिखा हुआ है, बट ये वाला जो आईसी है तेरह अस्सी बाईस नीचे लिखा हुआ है और इसमें नहीं लिखा हुआ है। तो ये जो नहीं लिखा गया है ये मेरा इंडक्शन में लगता है। और ये जो है आपका पिन डिटेल का बात करूँ तो इसमें चारों पिन आपस में शॉर्ट होता है, पाँच छः सात आठ चारों पिन आपस में शॉर्ट होता है। तो ये वाला हमारा आईसी है, इसमें यूज हो सकता है, बट ये वाला आईसी इसमें यूज नहीं होगा। अगर हम इसको अगर यहाँ पे लगाते हैं तो यहाँ पर देखिए शॉर्टिंग बनाएगा, बट इसको मैंने पहले लगाया था तो यहाँ पर जो है हमारा वर्क कर रहा था। अब यहाँ पर देखिएगा आपको जो है हकीकत आपको पता चल जाएगा। चलिए ये तेरह अस्सी बाईस है, एक बार फिर मैं आपको दिखा दूँ। देखिए तेरह अस्सी बाईस, इसको हम यहाँ पे अब लगाते हैं, इसको मैंने यहाँ पे लगाया, देख सकते हैं यहाँ पे वही नंबर का आईसी है। और यहाँ पे मैं आपको अगर लाइन देता हूँ तो देखिएगा शॉर्टिंग बनाएगा। देखिए जैसे ही मैंने लगाया, देख सकते हैं यहाँ पे जो है बल्ब पूरा फुल ग्लो कर रहा है। अगर यहाँ पे मेन से हम लाइन दे दें तो ये क्या है, आईसी शॉर्ट कर जाएगा और ये जो है फट भी सकता है। यहाँ पे शॉर्ट करेगा तो कुछ और भी ख़राब कर सकता है।
तो इसलिए जो है सीरीज का मैंने यूज़ किया है। और यहाँ पर देखिए बल्ब ग्लो कर रहा है और ये जो है आईसी यहाँ पे शॉर्टिंग बना रहा है। तो ये हमारा आईसी कहाँ पे वर्क करेगा, इस वाला सर्किट में वर्क करेगा। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे ये जो पिन है, यहाँ पे चारों पिन आपस में शॉर्ट नहीं है, यहाँ पे ड्रेन का यही दो पिन यूज किया गया है। तो इसमें जो है ये वाला आईसी वर्क करेगा, viper 22A 138022 इसमें यूज करेगा, ठीक है, ये वाला 138022। और, और जो हमारा आईसी है जो ये वाला था अस्सी बाईस ए, सॉरी यहाँ पे ए पी अस्सी बाईस, ए पी अस्सी बाईस एच, ए पी अस्सी तेईस, ए पी अस्सी बारह और viper 22A। तो ये हमारा पांच आईसी जो है इस वाला सर्किट में यूज करेगा, जिसका चारों पिन आपस में शॉर्ट है। और यहाँ पे 138022 जो है viper 22 है, 138022 ये अलग आईसी है जो और इस वाला सर्किट में यूज होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं आपको काफ़ी डिटेल से बताने की कोशिश किया हूँ और जो है आपको समझाने की कोशिश किया हूँ। फिर भी अगर आपका कोई क्वेश्चन, सवाल या सुझाव होता है इससे रिलेटेड, या कोई और आईसीबी नंबर जो होता है आपको मिलता है, तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं उस पर भी जो है सर्च करूँगा और आपको जो है वीडियो लाने की कोशिश करूँगा। चलिए आज के फ़िलहाल इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना और वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।